पिछले 15 महीने से भारतिय जन्ता पार्टी की केंदर सरकार, उनकी केंदर सरकार की सारी एजनसियां, उन एजनसियों के 500 से जादा अफसर, तथा कथित एकसाइस पॉलिसी घोटाले की जाच कर रहे हैं इस जाच में, एडी और सी बी आई ने 500 से जादा अफसर 15 महीने से लगाए हुए है, इन 500 से जादा अफसरों ने हजारों जगा रेड करी, हजारों जगा च्छापे मारे, लेकिन 15 महीने बाद भी, एक रुपे के भरष्टा चार का सुबूत, ये एजनसियां, भारतिय जन्ता पार्टी, उनकी केंदर सरकार, ना कोट के सामने रख पाई है, ना देश के सामने रख पाई है, पहले इन्होंने मनीश से सोदिया जी के घर पे च्छापा मारा, उनको वहाँ से कुछ नहीं मिला, उनके पैतरिग गाउं में च्छापा मारा, वहाँ से भी कुछ नहीं मिला, लेकिन भारतिय जन्ता पार्टी को सुबूत की तो जरूरत नहीं है, एक रुपे के भरष्टा चार के सुबूत के बिना उन्होंने मनीश से सोदिया जी को गिरफ़तार कर लिया, और अब फिर से यही कहानी संजर सिंग जी के साथ गढ़ी जा रही है, कल इडी वाले संजर जी के घर आए, आठ घंटे तक उनके घर में रहे, आठ घंटे तक एक चार कमरे के घर पर छापा मारते रहे, घर का एक-एक हिस्सा चान लिया, एक-एक अलमारी देख लिया, किचन देख लिया, बेडरूम देख लिया, स्टोर रूम देख लिया, ड्राइंग रूम देख लिया, लेकिन कोई भी पैसा उनको नहीं मिल पाया मैं आज भारतिय जनता पार्टी को एक चैलेंज देना चाहती हूं उनके सारे प्रवक्ता जो टीवी पे आके जुटे आरोप लगाते हैं उनको चैलेंज देना चाहती हूं कि आप संजे सिंग के घर से अगर एक रुपया भी उनको भरष्टा चार का मिला हो तो देश के सामने उसका सुबूत रखें और अगर नहीं रख सकते हैं तो अपनी राजनीती छोड़ दें मैं भारतिय जनता पार्टी को ये कहना चाहती हूं कि अभी तो आपने संजे सिंग जी के घर पर raid किया है उनके घर पर छापा मारा है मैं उनको नियोता देना चाहती हूं कि अपनी ED को अपनी CBI को उनके पैतरिक घर में भी भेजिए उन अपनी ED को अपनी CBI को उनके बैंक के लॉकर में भी भेजिए देश के हर उस हिस्से में भेजिये जहाँ पे संजे सिंग गए है और वहाँ पे हर जगा भेजने के बाद भी मैं चालेंज दे रही हूँ कि उनको भरष्टा चार का एक पैसा भी नहीं मिलेगा लेकिन आज भात ये जंता पार्टी को कोई फरक नहीं पड़ता है आज भात ये जंता पार्टी बिना किसी सुबूत बिना किसी प्रमाण उनका विरोध करने वाले किसी भी वेक्ती को जेल में डाल सकती है हम पिछले दो दिन से जो दिल्ली में ही देख रही है हम पिछले कुछ दिनों से जो पूरे देश में देख रही है कि जो भारतिये जंता पार्टी के खिलाफ आवाज उठाएगा, उसके पीछे ED और CBI छोड़ दी जाएगी, उसको गिरफतार कर लिया जाएगा, उसको चुप कराने की, उसका मुँ बंद कराने की कोशिश की जाएगी. अभी हमने दो दिन पहले देखा कि दिल्ली में अनेकों senior journalist के घरों में offices में raid हुई, उनको दिन भर के लिए detain किया गया, उनके phone seize कर लिए गए, उनके laptop seize कर लिए गए, हमने परसों शाम को देखा कि जब TMC के सांसर अपनी आवाज उठाने के लिए कृशी भवन जाते हैं, उनको घसीट घसीट कर वहाँ से निकाला जाता है, और कल संजे सिंग जो इस देश के संसद में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के भष्टा चार के खिलाफ आवाज उठाने में सबसे बुलंद आवाज हैं, कल उनको भी गिरफतार कर लिया गया है, गिरफतारी का कारण क कोई भष्टा चार तो है नहीं, क्योंकि एक रुपे का भी सबूत 15 महीने में सामने नहीं आया है, गिरफतारी का कारण संजे सिंग के घर में मिले हुए पैसे, सोना, जेवरा तो है नहीं, क्योंकि कुछ भारतिये जनता पार्टी की एडी को मिला तो है नहीं, संजे सिंग को गिरफतार करने का सिर्फ एक ही कारण है, कि संजे सिंग संसद में एक ऐसी आवाज है, जो भारतिये जनता पार्टी के भष्टाचार को उजागर करते हैं, सबसे पहले उस आवाज को दबाने के लिए, उन्होंने संजे सिंग को राज्य सभा से सस्पेंड कर दिया, कि द संजे सिंग ऐसी धंकियों से डरने वालों में से तो नहीं है, इसलिए वो देश के अलग-अलग हिस्सों में जाके भारतिये जनता पार्टी के भष्टाचार को उजागर करते रहे, जो हमारे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी और उनके खास दोस्त हैं, उनके खास दोस कैसे दुनिया के सबसे अमीर लोग बन जाते हैं, इस खास दोस्ती और उसके भष्टाचार को उजागर करते रहे, और क्योंकि भारतिये जनता पार्टी और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी संजे सिंग की इस बुलंद आवास को शांत नहीं कर पाए, चुप नहीं कर पाए, डरा नहीं पाए, धमका नहीं पाए, इसलिए कल संजे सिंग जी को गिरफतार कर लिया गया, मैं भारतिये जनता पार्टी को आज ये कहना चाहती हूं, कि आम आदमी पार्टी आपकी ये जेल की धमकियों से डरने वाली नहीं है, आपने मनीश सिसो दिया को जेल में डाल दिया, आपने सतेंद जैन को जेल में डाल दिया, एक साल तक जेल में रखा, आज आपने संजे सिंग को जेल में डाल दिया, लेकिन जब तक आम आदमी पार्टी के नेताओं में, विधायकों में, सांसदों में, एक एक कारिकरता में, जब तक आखरी सांस है, हम भारत की जेल की धमकियों से डरने वाले नहीं हैं, हम चुप होने वाले नहीं हैं, हम इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए लड़ते रहेंगे, थैंक य। वक्ता जिनके पास कोट से पहले सूचना पहुंचती हैं, और उनकी एजनसियां, एडी और सी बी आई को ये चैलेंज करती हूं, कि वो देश के सामने कोई भी प्रमान रखें, कोई भी कागज रखें, एक रुपया बताएं जो संजे सिंग जी के घर से मिला हो, जिसके आधा कितनी जेवरात मिले, उनको संजे सिंग जी के घर से कुछ भी नहीं मिला, लेकिन आज भारतिय जनता पार्टी की ये ऐसी ताना शाही है, कि बिना किसी सुबूत के भी आज वो किसी को भी गिरफतार कर सकते हैं, किसी के घर में चापा मार सकते हैं, किसी के बैंक अकाउंट सीज कर सकते हैं, किसी के लैप टॉप सीज कर सकते हैं, किसी को घसीट-घसीट के बाहर निकाल सकते हैं, क्योंकि आज भारतिय जनता पार्टी की ये प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की ये च्छट-पटाहट है, कि वो किसी तरह से अपने खिलाफ मूँ खोलने वालों को आ देखिए आज अगर E.D. हम आदमी पार्टी को अक्यूंस्ट बनाने की बात कर रही है पंद्रा महीने की जाँच के बाद तो इसका सिर्व एक ही मतलब है कि ना उनके पास मनीश सिसोदिया के खिलाफ कोई एविडेंस है ना संजे सिंग के खिलाफ कोई एविडेंस है इसलिए ये उनकी अब छटपटाहट दिखा रहा है कि किसी तरह से अपने जूट को अपने फरजीवाडे को आगे बढ़ाते रही है लेकिन मैं भारतिय जंता पार्टी को अब फिर से चैलेंज कर रही हूं कि वो पंदरा महीने की इन्वेस्टिगेशन के बाद एक रुपे की भी ब्रश्टा चार का सुबूत देश के सामने रखे तो सही वो कहते हैं जी मनीश सिसोधिया ने बहुत ब्रश्टा चार किया जब पूछा जाता है सुबूत क्या है तो पता चलता है कोई सुबूत नहीं है संजे सिंग जी के घर पे रेड कर ली उनको अरेस्ट कर लिया आप पूछे एडी से क्या मिला संजे सिंग के घर पे क्या कैश मिला क्या जेवरात मिले क्या सोने के बिसकुट मिले कुछ भी नहीं मिला संजे सिंग के घर से तो इसलिए जब मनीश से सौधिया के खिलाफ कोई सुबूत नहीं है जब संजे सिंग के खिलाफ कोई सुबूत नहीं है तो अब एक नया शुगूफा उनका शुरू हो गया है लेकिन जैसे अभी तक एक रुपे के भ्रष्टाचार का वो सुबूत नहीं रख पाए, वो आगे भी नहीं रख पाए कल जब कोट की प्रोसीडिंग चल रही थी तो कोट में मनीश सिसोदिया जी की तरफ से पेश हो रहा है अभिशेक मनु सिंग्वी जी ने सुप्रीम कोर्ट के सामने एक पूरी डीटेल लिस्ट रखी कि किस तरह से एक के बाद एक अलग अलग लोगों के घरों में चापे मारे गए उनकी क्वेश्चनिंग हुई उन्होंने मनीश सिसोदिया के खिलाफ संजे सिंग के खिलाफ आमादमी पार्टी के खिलाफ कोई गवाही नहीं दी फिर उनको अरेस्ट कर लिया गया उनको अरेस्ट करने के कई कुछ दिनों बाद उनसे दबाव पूरुवक गवाही दिलवाई गई और जैसे ही हर इंसान ने आमादमी पार्टी के किसी के भी नेता के खिलाफ गवाही दी तो उसे तुरंत बेल मिल गई ये एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाच से भी जादा अक्यूजड और विटनेस के साथ इस केस में हुआ है इसका क्या मतलब है? आप किसी को भी जेल में डाल दीजिए, आप किसी पे भी दबाव बना दीजिए, आप उन्हें ये प्रेशर करिए, कि आप दीजिए जूटी गवाही, हम आपको तुरंत बेल पे छोड़ देंगे मैं तो भातिय जन्ता पाटी को ये चैलेंज कर रही हूँ, कि अभी तो संजे सिंग के घर पर गए हैं, जाएं उनके पैतरिक घर में, जाएं उनके लौकर पर, जाएं देश के हर उस जगाँ पर जहां पे संजे सिंग पिछले एक साल में गए हैं, और उसके बाद मी तो इसलिए अगर धातिय जन्ता पार्टी में दम हैं, उनकी इन एजन्सियों में, उनके स्तोता मैना में दम हैं, तो दिखाएं एक पैसे के भी भश्टाचार का सुकूत.